Dear students of fifth class, आज हम आपकी English टेक्स्ट बुक से Action Time इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में हमें क्या दिया गया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें दो बॉक्सेस दिए गए हैं। एक बॉक्स है ए और दूसरा बॉक्स है बी। इन दोनों भी बॉक्सेस में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। अब हमें क्या करना है, हमें तो सबसे पहले इन वर्ड्स को इनके मीनिंग के साथ पढ़ लेना है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वर्ड है सिट। सिट मतलब बैठना, स्टैंड खड़े होना, वॉक यानी चलना, रन यानी दौड़ना, टर्न यानी दाएं या बाएं मुड़ना, बेंड किसी चीज का मुड़ना। उसके बाद है सिंग यानी गाना, स्माइल मुस्कुराना, लॉफ हंसना, स्पीक बोलना, क्लैप ताली बजाना, टैप थपकी देना, लुक देखना, पॉइंट इशारा करना, केम यानी आना, गो जाना। आप देख सकते हैं ये सारे वर्ड्स जो हैं, these are the action words. In word से हमें एक्शन होने का पता चलता है। उसके बाद आते हैं बॉक्स बी की तरफ में और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से वर्ड्स हैं। तो हम देखते हैं कि पहला वर्ड है अप। अप यानी ऊपर, डाउन नीचे, फास्ट यानी तेज, स्लोली धीरे, क्विकली जल्दी से, लाउडली जोर से या तेज आवाज से, सॉफ्टली आहिस्ता से, लेफ्ट यानी बाएं, राइट यानी दाएं, अराउंड यानी चारों तरफ, इन यानी अंदर या में, आउट यानी बाहर, your feet यानी आपके पैर, your hands आपके hands, to the board board की तरफ, एट द डोर डोर के पास। ठीक है Students, now the question arises that, uh, what we have to do with these two boxes. इन दोनों बॉक्सेस के साथ में हमें आखिर क्या करना है, तो ये बात बताएगा हमारा क्वेश्चन। तो आइए क्वेश्चन को जान लेते हैं कि क्वेश्चन क्या कहता है। Write down any 5 meaningful commands you can make from A and B. आपको इन दोनों बॉक्सेस में दिए गए वर्ड्स को प्रॉपरली मैच करके मीनिंगफुल कमांड्स बनानी है। अब ये कमांड्स क्या होती हैं? कमांड का मतलब होता है हुक्म यानी आदेश यानी कि ऑर्डर। तो हमें इन दोनों बॉक्सेस के वर्ड्स को प्रॉपरली मैच करके हुक्म, आदेश या फिर ऑर्डर्स तैयार करने हैं, जिसको कमांड कहा जाता है। तो आइए देखते हैं कि इन दोनों को प्रॉपरली मैच करके हम कैसे कमांड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं।
आदेश बना सकते हैं। तो पहली कमांड हमने बनाई है स्टैंड अप। तो इसमें कमांड दी जा रही है स्टैंड अप यानी खड़े हो जाइए। सिट डाउन बैठ जाइए। वॉक स्लोली धीरे चलिए। रन फास्ट तेज भागिए। इसके बाद है टर्न क्विकली जल्दी से मुड़िए। बेंड योर फीट अपने पैरों को मोड़िए। सिंग लाउडली जोर से गाइए। स्माइल सॉफ्टली आहिस्ता से मुस्कुराइए। लॉफ लाउडली जोर से हंसिए। स्पीक अप आगे बोलिए। क्लैप योर हैंड्स हाथों से ताली बजाइए। टैप योर फीट अपने पैरों को टैप कीजिए या छूइए। लुक राइट दाएं देखिए। Point at the door, door की तरफ इशारा कीजिए। केम कम इन यानी अंदर आ जाइए। गो आउट यानी कि बाहर चले जाइए। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हमने हमारे क्वेश्चन नंबर वन को कंप्लीट कर लिया है। स्टूडेंट्स मुझे लगता है कि आपने इस क्वेश्चन नंबर वन को बखूबी समझ लिया है। तो इसके बाद का क्वेश्चन हम अगले लेसन में करेंगे। तो जल्दी मिलते हैं अपने अगले लेसन के साथ।